नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो अभी अभी अशोक लेलैंड का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया है। क्वार्टर थ्री का रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहा है पिछले क्वार्टर से, पर ईयर टू ईयर ग्रोथ नहीं हुई है, ईयर टू ईयर लॉस में ही रहा है। तो एक बार चेक कर लेते हैं रिजल्ट क्या है। तो नुकसान हुआ है साढ़े उन्नीस करोड़ का, प्रॉफिट नहीं हुआ है। सीएनबीसी का पोल था कि पैंसठ करोड़ का प्रॉफिट होगा, उसमें नीचे गया है। रेवेन्यू भी कम रहा है थोड़ा सा, ईबीआईटीडीए भी कम रहा है और मार्जिन भी कम रहा है, तो सारी चीज़ों में कम है। पर क्वार्टर टू से अगर हम कंपैरिजन करें इसका, तो क्वार्टर टू का जो रिजल्ट था उससे बेटर रिजल्ट है, बट जो पोल्स थे, जो एक्सपर्ट थे, उनसे हिसाब से कम रहा है। एक सौ सैंतालीस करोड़ का लॉस हुआ था पिछले क्वार्टर में अशोक लेलैंड को, इस क्वार्टर में वो साढ़े उन्नीस करोड़ का हुआ है, तो एक सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच करोड़ का प्रॉफिट ही है पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में। तो ये एक पॉजिटिव खबर है। और अगर हम लास्ट ईयर से कंपैरिजन करें कि कैसा रहा, तो उन्नीस उनतीस करोड़ का प्रॉफिट था, अब उन्नीस करोड़ का है तो करीबन करीबन उनचास से अड़तालीस करोड़ का आपको डिफरेंस नज़र में आएगा। साथ ही साथ रेवेन्यू में भी आपको दिखेगा, रेवेन्यू पॉजिटिव में आठ सौ करोड़ का पॉजिटिव रेवेन्यू है। और E B I T D A भी बढ़ा है, बट जो मार्जिन कम हुए हैं, थोड़े से ज़्यादा एक्सपेंसेस हुए हैं, इस वजह से थोड़ा सा फर्क पड़ा है। पर ये पॉजिटिव न्यूज़ है एक्चुअली में, क्योंकि रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है एक्चुअली में पिछले साल से। तो गाइज, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइएगा। Thank you, thank you very much.